दोस्तों, दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति बिल गेट्स ने कुछ ऐसी बातें कही है जो कि लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिए हैं। दोस्तों, उन्होंने ऐसा क्या कहा है इसके बारे में आपको आज के वीडियो में बताने वाली हूं, तो ये पूरा वीडियो ज़रूर देखिए। चलिए दोस्तों, अब ये वीडियो शुरू करती हूँ। माइक्रोसॉफ्ट के को फाउंडर बिल गेट्स और उनकी पत्नी का सत्ताईस साल का रिश्ता खत्म हो गया है। दोनों के बीच में कुछ मनमुटाव चल रहे हैं। दोनों ने ही अलग होने का फैसला लिया है। एक बयान जारी करते हुए बिल गेट्स और मेलिंडा गेट्स ने कहा है कि हमने अपनी शादी को ख़त्म करने का फैसला किया है। हमें लगता है कि हम जीवन के इस मोड़ पर आ गए हैं कि अब हम एक साथ में नहीं बढ़ सकते हैं। बिल गेट्स ने इसके बारे में ट्वीट करते हुए बताया है, हमने अपने रिश्ते पर बहुत ही सोच समझ के विचार किया है। अंत में हमने इस संबंध को ख़त्म करने का फैसला लिया है। अब हम एक साथ आगे नहीं बढ़ सकते। हम दोनों ने अलग अलग रहने का फैसला किया है। दोस्तों, दोनों ही पति पत्नी ने एक दूसरे के बारे में, रिश्ते के बारे में इस तरीके के ट्वीट करके बताया है कि वो दोनों साथ में नहीं रह सकते और वो दोनों अलग होना चाहते हैं। अब पता नहीं इनके अलग होने की वजह क्या है। दोस्तों, बिल गेट्स और उनकी वाइफ मेलिंडा गेट्स का सत्ताईस साल का रिश्ता था और उन्होंने divorce लेने का फैसला किया है। सोचो, सत्ताईस साल के बाद ऐसा क्या हो गया जिसके वजह के वजह से उन्होंने divorce लेने का फैसला ले लिया है। दोस्तों, आपको ये भी बता देती हूँ कि बिल गेट्स और मेलिंडा की मुलाकात उन्नीस सौ सत्तासी में माइक्रोसॉफ्ट में हुई थी। मेलिंडा ने प्रोडक्ट मैनेजर के तौर पर इस कंपनी को ज्वाइन की थी। दोनों के बीच एक बिजनेस डिनर के मौके पर बातचीत हुई थी और फिर बात आगे बढ़ती गई और फिर दोनों ने शादी कर ली। दोस्तों, आज के लिए इतना काफ़ी था और इन दोनों के divorce को लेकर इतनी सी बातें ही बहुत ही ज़्यादा काफ़ी है। तो फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है कि बिल गेट्स ने ये divorce लेकर सही किया या नहीं? आप मुझे comment करके ज़रूर बताइए और viral news के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए।